Hello friends, welcome to our channel. तो इस समय हम RRB Malda की ऑफिशियल साइट पे हैं। तो मैं सबको आपको सारे प्रूफ के साथ बता दे रहा हूँ, जो मैंने टाइटल दिया है या जो थंबनेल पे सेट किया हुआ है उसके बारे में पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस समय मिल जाएगी। रिजल्ट, जी हाँ, रिजल्ट जो आने वाला है ALP CBT-2 का, उसके बारे में बताऊंगा कि रिजल्ट भी कब आने वाला है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या official रिप्लाई किया है RRB Malda ने। एक कैंडिडेट ने क्वेश्चन पूछा था, उसको रिप्लाई मिला है और उस कैंडिडेट का जो नाम है वो हम इस वजह से छिपाते रहे हैं, बस सिक्योरिटी पर्पज़ से। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, नाम दिखा भी सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम फिर भी सिक्योरिटी पर्पज़ से उसका नाम छुपाए रखेंगे। और ये मेरे को एक कैंडिडेट ने सेंड किया है कि देखना सर क्या ये सही है, तो हाँ वो बिल्कुल सही है, मैंने चेक किया। तो देखो ये सबसे पहले W W dot R R B Malda dot G O V dot in पर हैं हम, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है ये RRB Malda की साइट है, ऑफिशियल साइट है। इसके बाद हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट सेक्शन में जाते हैं, कॉन्टैक्ट अस सेक्शन में जाते हैं, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे, ठीक है। तो ये कॉन्टैक्ट अस वाले में जाते हैं, तो आप ज़रा इसे ध्यान से देख लो, ये RRB Malda की ऑफिशियल साइट है। तो इन्होंने बोला है कि अगर कोई भी, अगर आपको लगता है कि हाँ भाई RRB Malda ने ही मेल किया है या RRB Malda, क्योंकि कई बार क्या होता है कि फेक भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि आप खुद देख सकते हैं RRB Malda की ये जो ऑफिशियल साइट है R R B Malda at the rate live dot in, ठीक है। यहाँ आप एक बार और देख लो, इसके साथ में आपको ऊपर भी दिख रहा होगा कि RRB Malda की साइट पे है dot G O V dot in पे, और यहाँ पे इनसे कॉन्टैक्ट अस अगर करना है तो आप यहाँ पे जाके संपर्क करेंगे। तो एक कैंडिडेट ने क्वेश्चन पूछा था कि क्या सर RRB का जो रिजल्ट आने वाला है उसमें ALP technician का साथ में रिजल्ट आएगा या अलग-अलग रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या official रिप्लाई दिया है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो चलो चलते हैं उसी, उसी पर। तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो आपने वहाँ देखा उसके बारे में आप यहाँ देख लीजिए, आप चेयरमैन RRB, और ये देखिए आप सबसे पहले आप इस चीज़ को देख लीजिए, बाद में मैटर के बारे में बाद में बात करेंगे। ये देखिए आप ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, आपने साइट देखी R R B Malda at the rate live dot in, वहाँ पे भी वही देखा था आपने R R B Malda at the rate live dot in, ठीक है। तो ये हमारी ऑफिशियल साइट है, तो इसे हम ऑथेंटिक मान सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ये सब कुछ ठीक है। तो उस क्वेश्चन ने पूछा था respected sir ma'am, will RRB technician CBT-2 result be published with ALP CBT-2, की मतलब ALP के साथ ही टेक्नीशियन मतलब PCM candidate और ITI candidate का जिनका फाइनल सिलेक्शन होना है, क्या उन लोगों का भी रिजल्ट आएगा? तो उन्होंने ऑफिशियली रिप्लाई ये किया है कि first shortlisted candidate roll numbers will be publish for the aptitude test only. तो यहाँ पे अगर आप ये देखो तो उन्होंने बोला है कि सबसे पहले जो रिजल्ट आने वाला है और जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे वो सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के रोल नंबर्स या मान लो उनका रिजल्ट दिया जाएगा, वो भी सिर्फ इसलिए कि आप लोग एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए बुलाए गए हो, और वो, वो लोग बुलाए जाएंगे चाहे वो ITI के कैंडिडेट हों, चाहे उन्होंने बीटेक से डाला हो, चाहे डिप्लोमा से डाला हो, अगर उन्होंने प्रेफरेंस में कहीं भी, चाहे पहले नंबर पे, चाहे दूसरे नंबर पे, चाहे तीसरे नंबर पे, अगर उन्होंने कहीं भी ALP जोड़ा हुआ है उनके साथ, तो उन लोगों को अगर वो ALP की Cutoff क्लियर कर रहे हैं तो उन लोगों को पक्का पक्का बुला लिया जाएगा और उन लोगों से एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाएगा और एप्टीट्यूड टेस्ट के बाद फाइनल रिजल्ट के साथ आपको दिखाया जाएगा, जिसमें आपकी ALP पीसीएम टेक्नीशियन का फाइनल रिजल्ट होगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद एक वीडियो और बनने वाली है, उसमें मैं आपको बताऊंगा जो वो वायरल हो रहा है ना, एक ऑडियो भी वायरल हो रही है, मैंने मेरे पास एक ऑडियो भी है, मुझे सेंड की गई है कि आप चेक करके बताओ, तो मैंने उसको चेक किया है। एक ऑडियो है RRB बिलासपुर की है शायद वो भी ऑडियो, उसमें बताया जा रहा है कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, उसके साथ साथ official Reply भी हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ये शाम तक वीडियो अपलोड कर दी जाएगी, तो तब तक के लिए बाय।